हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, सुपर चार में भारत और पाकिस्तान के बीच बेहद रोमांचक मुकाबला खेला गया और इस सांस रोक देने वाले मैच में पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने पाँच विकेट से भारतीय टीम को हरा दिया है। जी हां दोस्तों, इस मैच में भारत की टीम ने पहले बल्लेबाजी की थी और बीस ओवर में सात विकेट के नुकसान पर एक सौ इक्यासी रन का स्कोर खड़ा किया था, जिसमें virat kohli ने चौवालीस गेंदों में साठ रनों की बेहतरीन पारी खेली थी। इसके अलावा कप्तान Rohit Sharma ने भी सोलह गेंदों में ताबड़तोड़ अट्ठाईस रन बनाए थे। आप सभी को बता दें कि इस मैच में पाकिस्तान टीम की तरफ से शादाब खान ने बेहतरीन गेंदबाजी की और चार ओवर में इकतीस रन देकर सबसे ज़्यादा दो विकेट चटकाए थे। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि लक्ष्य का पीछा करने उतरी पाकिस्तान क्रिकेट टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही और कप्तान बाबर आजम दस गेंदों में चौदह रन बनाकर आउट हो गए थे, लेकिन उसके बाद mohammad rizwan ने इस पारी को संभाला और उन्होंने इक्यावन गेंदों में इकहत्तर रनों की बेहतरीन पारी खेली। इसके अलावा दोस्तों mohammad nawaz ने बीस गेंदों में दो सौ दस की स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की और छह चौके दो छक्के की मदद से बयालीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलकर पाकिस्तान क्रिकेट टीम को बेहतरीन जीत दिलाने में काफ़ी अहम योगदान दिया। आप सभी को बता दें कि एक वक्त ऐसा लग रहा था कि भारतीय क्रिकेट टीम इस मैच में अपनी पकड़ बना रही है और मैच जीत सकती है। मैच का अट्ठारहवां ओवर चल रहा था और रवि बिश्नोई ओवर कर रहे थे, लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें कि इस ओवर में पहले तो एक 3rd umpire के द्वारा दिया गया गलत फैसला हो सकता है मेरे हिसाब से, उसकी वजह से भारतीय टीम इस मैच को हार गई और उसके तुरंत बाद Arshdeep Singh ने asif ali का बेहतरीन आसान सा कैच छोड़ दिया, जिसके बाद asif ali ने एक छक्का और एक चौका मारकर स्कोर बोर्ड को बराबर कर दिया और पाकिस्तान क्रिकेट टीम को जीत दिलाने में सबसे अहम भूमिका निभाई। जी हां दोस्तों, मैच का वो अठारहवीं ओवर था जहां से पाकिस्तान की टीम ने बाजी मारी और Arshdeep Singh के द्वारा छोड़े गए कैच की वजह से पाकिस्तान की टीम इस मैच को जीती और भारतीय टीम इस मैच को हार गई। तो दोस्तों आप सभी लोग हमें कमेंट में बताएं कि आपको क्या लगता है कि भारतीय टीम की कहां पे हार हुई। आप अपनी राय नीचे कमेंट में दें और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।